हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 19 फरवरी। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 19 फरवरी 2021 के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कांगो गणराज्य का नया प्राइम मिनिस्टर किसे नामित किया गया है? कांगो गणराज्य, इसके नए प्राइम मिनिस्टर दोस्तों बने हैं मिशेल समा लुकोंडे। कौन? मिशेल समा लुकोंडे। इनका पूरा नाम है जियान मिशेल समा लुकोंडे। अभी हाल ही में वहां के जो प्रेसिडेंट हैं फेलिक्स तेसिकेदी। कौन? फेलिक्स तेसिकेदी। तो फेलिक्स तेसिकेदी ने इनको नामित किया है। किसकी जगह पर बने हैं ये? ये सिल्वेस्ट्री इलुंगा की जगह पर बने हैं, जो आपको सी ऑप्शन में दिख रहे हैं, सिल्वेस्ट्री इलुंगा, इनकी जगह पर बन गए हैं कांगो गणराज्य के नए प्राइम मिनिस्टर। अच्छा देखिए, एक होता है कांगो गणराज्य, एक होता है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। तो ये कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के यानी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के ये बने हैं प्राइम मिनिस्टर डीआरसी के। अभी मैं आपको वर्ल्ड मैप में दोनों दिखाता हूँ। एक होता है रिपब्लिक ऑफ कांगो और एक होता है democratic republic of Congo. Okay, तो चलिए देखते हैं वर्ल्ड मैप में है कहाँ पर ये दोनों कंट्री। सबसे पहले देखिए, ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से हम लोग आएंगे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, क्योंकि ये अफ्रीका महाद्वीप में है और मिडल अफ्रीका में है। यहाँ पर देखिए आपको दिख जाएगा डीआरसी। डीआरसी यानी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो। देखिए काफ़ी बड़ा देश है, काफ़ी बड़ी कंट्री है ये। और यहीं पर पास में है दोस्तों रिपब्लिक ऑफ कांगो। ये देखिए, ये जो छोटी सी कंट्री है ये है रिपब्लिक ऑफ कांगो, और जबकि ये जो बड़ी सी कंट्री है ये है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो। यहाँ पर डीआरसी के नाम से लिखा हुआ है। क्लियर है। इसकी राजधानी क्या होती है? इसकी राजधानी होती है किनसासा। क्या? किनसासा होती है इसकी राजधानी। इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है फेलिक्स तेसिसेकेदी। कौन? फेलिक्स तेसिसेकेदी। और यहाँ के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं जियान मिशेल समालुकोंडो। करेंसी की अगर बात की जाए तो यहाँ की करेंसी होती है कांगोलीज फ्रैंक। क्या? कांगोलीज फ्रैंक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूएनसीडीएफ का नया कार्यकारी सचिव किसे नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में प्रीति सिन्हा को दोस्तों यूएनसीडीएफ का नया कार्यकारी सचिव नियुक्त किया गया है। प्रीति सिन्हा, इमेज में जो आपको दिख रहे हैं यही है प्रीति सिन्हा। इनको दोस्तों यूएनसीडीएफ यानी संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष, United Nations Capital Development Fund, इसका नया कार्यकारी सचिव यानी एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है। ठीक है, ये एक भारतीय मूल की हैं। ये किसकी जगह पर आई हैं? ये आई हैं जूडिथ कार्ल की जगह पर। किसकी जगह पर? जूडिथ कार्ल की जगह पर, जो कि अभी फरवरी में ही ये रिटायर हो रहे हैं। ओके, तो प्रीति सिन्हा 15 फरवरी 2021 से अपना कार्यकाल ये शुरू करेंगी। यूएनसीडीएफ के बारे में जानिए, इसकी कार्यकारी सचिव प्रीति सिन्हा को बनाया गया है। हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। स्थापना हुई उन्नीस सौ छाछठ में, 1966 में। क्लियर। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कंटोनमेंट बोर्ड्स के लिए ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया?
तो अभी हाल ही में दोस्तों हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने कंटोनमेंट बोर्ड्स के लिए ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है। कहाँ पर लॉन्च किया गया है? नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। पोर्टल भी लॉन्च किया गया है और मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा इसे बनाया गया है? तो इसे ई गवर्नमेंट फाउंडेशन के द्वारा, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी बीईएल के द्वारा और रक्षा संपदा महानिदेशक डीजीडीई और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी द्वारा विकसित किया गया है। ये चार संस्थाएं मिल करके विकसित की हैं, डेवलप की हैं। देखिए कैसे चार संस्थाएं विकसित हुई हैं, मिली हैं। तो दोस्तों इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन एनआईसी से लिया गया है, बीईएल ने भी अपना कुछ सहयोग किया है। तो इस प्रकार से ये डेवलप किया गया है ई छावनी पोर्टल। ओके, इंडिया में टोटल है बासठ छावनी बोर्ड, ठीक है, बासठ छावनी बोर्ड हैं और इसमें 20 लाख से ज़्यादा निवासी निवास करते हैं। तो इन सभी को ये ऑनलाइन सेवाएं प्रोवाइड करेगा ई छावनी पोर्टल। ओके, ये जो कैंट एरिया होता है जहाँ पर मिलिट्री के कैंप्स होते हैं, ठीक है, जगह जगह पर होते हैं, कैंट एरिया होता है, तो वहीं पर कैंट एरिया के लिए कंटोनमेंट बोर्ड्स के लिए ही ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया गया है राजनाथ सिंह जी के द्वारा। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारतीय नौसेना को स्कॉर्पियन क्लास की तीसरी पनडुब्बी सौंपी गई, इसका क्या नाम है? तो भारतीय नौसेना को दोस्तों स्कॉर्पियन क्लास की तीसरी पनडुब्बी मिली है जिसका नाम है INS Karanj, Indian naval ship Karanj. देखिए इंडियन नेवी को दोस्तों स्कॉर्पियन क्लास की तीन पनडुब्बियां सौंपी जा चुकी हैं जो एमडीएल के द्वारा बनाई गई हैं। किसके द्वारा? एमडीएल के द्वारा, यानी कि Mazagon dock ship builders limited के द्वारा जो बनाई गई हैं, ऐसी तीन स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बियां इंडियन नेवी को दिया जा चुका है। पहली कौन सी थी? तो पहली थी इसमें दोस्तों आईएनएस कलवरी। कौन? आईएनएस कलवरी, जो कि 2017 में कमीशन की गई है इंडियन नेवी में। आईएनएस खंडेरी इसके बाद 2019 में कमीशन की गई, ये भी स्कॉर्पियन क्लास की थी, एमडीएल ने इसे बनाया, ठीक है। इसके बाद अब तीसरी आईएनएस करंज, ये 2021 में कमीशन की जा रही है, यानी शामिल की जा रही है इंडियन नेवी में। टोटल ऐसे छः स्कॉर्पियन कमीशन की, स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बियां शामिल की जानी है, तो छः में से तीसरी ये शामिल की जा रही है। क्लियर है बिल्कुल। तो फरवरी 2021 में Mazagon dock ship builders limited ने दोस्तों कहाँ पर इसको शामिल किया है? मुंबई में, महाराष्ट्र में, ठीक है, स्कॉर्पियन क्लास की। अब देखिए इंडियन नेवी आया है, इंडियन नेवी के बारे में जानिए। भारतीय नौसेना दिवस अभी दोस्तों मनाया गया था 4 दिसंबर को, प्रत्येक वर्ष 4 दिसंबर को मनाया जाता है भारतीय नौसेना दिवस। भारतीय नौसेना के अध्यक्ष हैं एडमिरल करमबीर सिंह जी। अभी भारतीय नौसेना ने दोस्तों हिंद महासागर में एक अभ्यास किया था ट्रोपेक्स नाम का। किस नाम का? ट्रोपेक्स नाम का। हिंद महासागर में यह अभ्यास हुआ था, इसको याद रखिएगा। अच्छा, आईएनएस जो आया है इंडियन नेवल शिप, इससे याद रखिएगा अभी एक आया था नाम आईएनएस सिंधुवीर।
आईएनएस सिंधु वीर क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि दोस्तों आईएनएस सिंधु वीर को भारत ने म्यांमार को सौंपा हुआ है, दान दिया हुआ है, और म्यांमार के पास ये इकलौती पनडुब्बी है, इकलौती पनडुब्बी है आईएनएस सिंधु वीर। ओके, अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने 18वें C S I S I G e government पुरस्कार 2020 में प्रशंसा पुरस्कार जीता? तो अभी हाल ही में जनजातीय मंत्रालय ने जीता है दोस्तों C S I S I G government पुरस्कार 2020 में अवार्ड, प्रशंसा पुरस्कार जीता है जनजातीय मंत्रालय ने। इस मंत्रालय ने दोस्तों अपने जो भी इनिशिएटिव्स लिए हुए हैं IT क्षेत्र से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, नई नई इनिशिएटिव्स का यूज़ करके, तो इन सब के लिए जनजातीय मंत्रालय को ये अवार्ड दिया गया है। सी एस आई और एस आई जी इन दोनों का फुल फॉर्म क्या होता है? सी एस आई का फुल फॉर्म होता है दोस्तों computer society of India. S I G का फुल फॉर्म होता है स्पेशल इंटरेस्ट ग्रुप, ठीक है, ई गवर्नमेंट का स्पेशल इंटरेस्ट ग्रुप है ये, तो इसके तहत ये अवार्ड दिया गया जनजातीय मंत्रालय को। ओके, अच्छा अभी आपको याद होगा जनजातीय मंत्रालय को दोस्तों एक और अवार्ड मिला था, स्कॉच अवार्ड मिला था, स्कॉच अवार्ड मिला था अर्जुन मुंडा जी को, जो कि केंद्रीय जनजातीय मंत्रालय के मंत्री हैं। ओके, तो जनजातीय मंत्रालय को ये अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में ministry of skill development and entrepreneurship ने कितने वर्षों के लिए महात्मा गांधी नेशनल फेलोशिप कार्यक्रम शुरू किया? तो अभी हाल ही में ministry of skill development and entrepreneurship ने दोस्तों अगले दो वर्षों के लिए महात्मा गांधी इंटरनेशनल फेलोशिप कार्यक्रम शुरू किया है। कितने वर्षों के लिए? दो वर्षों के लिए ये शुरू किया गया है। तो 2021 से 2023 के बीच में ये कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। ये कार्यक्रम दोस्तों इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट द्वारा M G N F, M G N F यानी कि महात्मा गांधी नेशनल फेलोशिप, इसके द्वारा सार्वजनिक नीति और प्रबंधन में यानी मैनेजमेंट में सर्टिफिकेट प्रोवाइड करने का एक कार्यक्रम होगा। ये बेसिकली एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें प्रबंधन पर यानी मैनेजमेंट पर और सार्वजनिक नीतियों पर जो सोशल पॉलिसीज होती हैं उन पर एक सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे। ओके, तो इस प्रोग्राम को, इस कार्यक्रम को दोस्तों संकल्प के तहत आयोजित किया जा रहा है। संकल्प, संकल्प क्या है? संकल्प दोस्तों वर्ल्ड बैंक का एक लोन प्रोवाइड करने का एक प्रोग्राम है। संकल्प का फुल फॉर्म होता है skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion. क्या होता है? Skills acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion. तो इसी के तहत इसे शुरू किया गया है और इसे अभी शुरुआत में नौ आई आई एम्स यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट्स के द्वारा होस्ट भी किया जा रहा है। तो अभी शुरुआत में इसे पूरे भारत में 660 से अधिक जिलों में शुरू किया जा रहा है। क्लियर है? अच्छा दोस्तों, कुछ लोगों का कहना है इसको भी आप इंग्लिश में प्रोवाइड कीजिए। तो देखिए, अब मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, पहले आप इस वीडियो को, जो ये daily current affairs की सीरीज होती है, इसको आप 15 से बीस हज़ार व्यूज़ तक पहुंचाइए। आप लोग शेयर कीजिए इतना कि इसके पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार तक के व्यू आने लगे। उसके बाद मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में भी एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड करने लगूंगा। देखिए, वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मेहनत की जा रही है, लेकिन उसका रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है।
जब तक अगर वीडियो में रिस्पांस नहीं आता है तो उसके लिए इतनी मेहनत करने का मन नहीं करता है, ठीक है। उस पर इतना फोकस करने का क्या फ़ायदा जब अगर उसका रिस्पांस नहीं आ रहा है। तो आप लोग वीडियो को पहले शेयर कीजिए, खूब शेयर कीजिए। पंद्रह से बीस हज़ार तक का अगर व्यू पहुँचने लगेगा तो मैं निश्चित ही आपको इंग्लिश में भी एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करने लगूंगा। तो आप लोग प्लीज़ इतना कीजिए, वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए, शेयर कर दिया कीजिए अपने दोस्तों के पास। अब देखिए आपके लिए काफ़ी सारी चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं, तो आप लोग प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर किया करो। और हाँ, जो लोग कल कमेंट कर रहे थे कि मैप हटा दिया जाएगा, मैप सिस्टम बिल्कुल नहीं हटाया जाएगा। मैंने आपसे कहा ही था कल कि आप लोग फीडबैक दीजिए, क्योंकि कल पहली वीडियो थी, पहली वीडियो से फिर धीरे धीरे हम कुछ और सुधार करेंगे आप लोग के फीडबैक के अनुसार, फिर कुछ और सुधार करेंगे, धीरे धीरे सुधार होता जाएगा और आपकी ये करंट अफेयर की सीरीज जो है, daily current affairs शो जो है, ये बेस्ट होता चला जाएगा। तो आप लोग फीडबैक जरूर देते रहिए, फीडबैक मांगा गया था, आप लोग फीडबैक देते रहिए, सुधार किया जाता रहेगा। क्लियर? चलिए, लेकिन आपको शेयर और लाइक जरूर करना है। अगला, फ्लिपकार्ट ने हॉस्पिकैश बीमा शुरू करने के लिए किससे समझौता किया? तो अभी हाल ही में फ्लिपकार्ट ने दोस्तों आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ समझौता किया है। किसके लिए? हॉस्पिकैश नाम की एक इंश्योरेंस पॉलिसी शुरू करने के लिए, ठीक है, हॉस्पिकैश। अब देखिए फ्लिपकार्ट जो है वो अपने ग्राहकों को, अपने कस्टमर को ग्रुप सेफ कार्ड बीमा, एक ग्रुप स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी शुरू करने जा रहा है इसके लिए, अपने कस्टमर के लिए। तो इसके लिए आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ इसने समझौता किया है। अब ये जो बीमा पॉलिसी होगी इसके लिए केवल पाँच सौ रुपये पर डे से शुरुआत किया जा सकता है। ओके, तो फ्लिपकार्ट के जो यूजर्स हैं उनके लिए ये है, ठीक है। फ्लिपकार्ट के यूजर्स अगर आप बन गए तो आप हॉस्पिकैश का लाभ उठा सकते हैं। फ्लिपकार्ट के बारे में बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और इसके सीईओ हैं कल्याण कृष्णमूर्ति। दोस्तों फ्लिपकार्ट की स्थापना हुई थी 2007 में। कब? 2007 में हुई थी। सचिन बंसल और बिन्नी बंसल ने इसकी स्थापना की थी। बाद में 10 साल बाद यानी 2017 को इसे बेच दिया गया। किससे बेचा गया? वालमार्ट नाम की एक कंपनी है, उससे बेचा गया है और वालमार्ट ने इसकी 77% हिस्सेदारी खरीदी थी। 16 अरब डॉलर में खरीदी थी 77% हिस्सेदारी फ्लिपकार्ट की। ओके, अच्छा, सचिन बंसल और बिन्नी बंसल ने दोस्तों कैसे फ्लिपकार्ट को स्थापित किया, कैसे उसको इतनी बड़ी कंपनी बनाई और कैसे उसको बेच दिया, इन सब के लिए ऊपर एक पुस्तक लिखी गई, बिग बिलियन डेज। क्या? बिग बिलियन डेज किसने लिखी? मिहिर दलाल ने लिखी। मिहिर दलाल ने, मिहिर दलाल की ये पहली पुस्तक थी और इस वजह से इनको गाजा कैपिटल अवार्ड मिला था। ध्यान रखिएगा, गाजा कैपिटल अवार्ड मिला मिहिर दलाल को। क्लियर? तो ये फ्लिपकार्ट के बारे में जानकारी थी। अब बात करते हैं आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के बारे में। तो इसके सीईओ हैं भार्गव दास गुप्ता जी, मुख्यालय है मुंबई में और स्थापना हुई थी सन 2001 में। क्लियर? अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अभ्यारण्य लाइफ टाइम सर्विस अवार्ड 2020 जीता? तो अभी हाल ही में century life time service award जीता है दोस्तों थियोडोर भास्करन ने। किसने? थियोडोर भास्करन ने। इमेज में जो आपको दिख रहे हैं यही है थियोडोर भास्करन। इन्होंने century life time service award 2020 जीता है।
ये एक लेखक हैं, एक इतिहासकार भी हैं, प्राकृतिकवादी हैं और एक कार्यकर्ता भी हैं। तो इनको 2020 के लिए ये अवार्ड दिया गया है। ये पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो ये पुरस्कार दोस्तों दिया जाता है सेंचुरी नेचर फाउंडेशन के द्वारा। किसके द्वारा? सेंचुरी नेचर फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। इनको क्यों दिया गया? तो दोस्तों थियोडोर भास्करन जो हैं ये अंग्रेजी और तमिल में इनकी जो लेखन कौशल है उसके लिए ये पुरस्कार दिया गया है। इन्होंने वन जीव संरक्षण के प्रति जो अपना समर्पण दिखाया है, अपने लेखन से, अपने राइटिंग के माध्यम से जो अवेयरनेस फैलाई है, उसके लिए इनको ये दिया गया है अवार्ड। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में आईआईटी बॉम्बे ने किस उद्देश्य से चेरिश आईआईटी बॉम्बे 2021 अभियान शुरू किया? तो चेरिश आईआईटी बॉम्बे 2021 कैंपेन शुरू किया गया है दोस्तों फंड रेजिंग के लिए। किसके लिए? फंड रेजिंग के लिए, यानी धन इकट्ठा करने के लिए, मनी कलेक्ट करने के लिए शुरू किया गया है आईआईटी बॉम्बे के द्वारा एक कैंपेन जिसका नाम है चेरिश आईआईटी बॉम्बे 2021। ओके, तो आईआईटी बॉम्बे का ये ऐसा पहला इस प्रकार का कैंपेन है जिसमें वो फंड रेजिंग के लिए शुरू किया गया है। इसका उपयोग कहाँ पर करेगा? इसका उपयोग आईआईटी बॉम्बे अपने आप को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए, और ज़्यादा डेवलप करने के लिए करेगा। जैसे वर्ल्ड लेवल की यहाँ पर लैब्स बनेंगी, लैब्स परिसर होंगे, ठीक है, व्याख्यान हॉल यानी कि जो लेक्चरर हॉल होंगे उनका आधुनिकीकरण किया जाएगा, और भी जो भी उसमें इम्प्रूवमेंट की जाने हैं आईआईटी बॉम्बे में, इसके लिए फंड रेज कर रहा है। तो जिससे आप लोग देख रहे हैं जब भी इंस्टीट्यूट्स की रैंकिंग आती है दुनिया में तो उसमें भारत के जो गिने चुने इंस्टीट्यूट ही शामिल होते हैं और वो भी बहुत पीछे होते हैं, उनकी रैंकिंग बहुत कम होती है, ठीक है। तो ऐसे में अगर ऐसा कुछ इनिशिएटिव लिया जा रहा है तो ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है, कि एक प्रकार से फंड इकट्ठा किया जाए और उसे अपने आप को इम्प्रूव करने में लगाया जाए। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दूरसंचार विभाग ने दूरसंचार वित्तीय धोखाधड़ी से निपटने के लिए किस डिजिटल एजेंसी की स्थापना की घोषणा की? तो अभी हाल ही में दूरसंचार विभाग ने दोस्तों DIU और TAFCOP इन दो नाम की एक दो डिजिटल एजेंसी की स्थापना करने की घोषणा की है वित्तीय धोखाधड़ी से बचने के लिए, निपटने के लिए। जो टेलीकम्युनिकेशन में दोस्तों फाइनेंशियल जो फ्रॉड होते हैं उनसे निपटने के लिए ये दो डिजिटल एजेंसियां स्थापित की जाएंगी। ओके, किस किस नाम की? DIU और TAFCOP नाम की। अब इसमें जो DIU होता है इसका फुल फॉर्म होता है डिजिटल इंटेलिजेंस यूनिट, और जो TAFCOP होता है इसका फुल फॉर्म होता है telecom analytics for fraud management and consumer protection. Okay, तो ये टेलीकम्युनिकेशन में, टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम में जो फाइनेंशियल फ्रॉड होते हैं उनको रोकने के लिए शुरू किया जा रहा है। जो अभी हमारे केंद्रीय संचार मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद जी, इनकी अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित की गई और उस बैठक में इन दोनों की स्थापना को मंजूरी मिली है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस नाम से स्वदेशी इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने संदेश नाम से एक स्वदेशी इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ये सेम वैसे ही जैसे आप व्हाट्सएप का यूज़ करते हो, लेकिन ये स्वदेशी है, ठीक है। तो राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र जो नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर है, उसके द्वारा संदेश नाम का एक इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है और भारत सरकार इसको प्रमोट भी कर रही है, ठीक है, जिससे जो डाटा लीक होने की संभावना आ रही है वो कम हो जाए, ठीक है। डाटा लीक होने की जो डर बना रहता है, क्योंकि हमारा जो व्हाट्सएप का, फेसबुक का, ये सब का डेटा जो होता है ये अमेरिका में ही स्टोर होता है, ठीक है, और कुछ गिनी चुनी कंपनियों के पास ही होता है। जैसे आप गूगल है, गूगल पूरा अपने क्षेत्र में मोनोपोली क्रिएट कर चुका है। ऐसे ही फेसबुक है, फेसबुक भी व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक के जरिए पूरा मोनोपोली क्रिएट कर चुका है। तो ऐसा ना हो कि पूरे के पूरे भारतीय, सभी भारतीय एक ही दो कंपनियों पर निर्भर रहें। इन सबके लिए एक कंपटीशन पैदा करने के लिए संदेश नाम का एक मैसेजिंग प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है। ऐसा ही कुछ मैंने अभी कुछ दिन पहले बताया, इसरो ने दोस्तों शुरू किया था। इसरो ने मैप माई इंडिया के साथ समझौता किया है अपना एक भुवन नाम से, भुवन नाम से इंडियन मैप सिस्टम डिजाइन करने के लिए, तो वो भी आप याद रखेंगे। तो यानी भारत चाह रहा है आत्मनिर्भर होना इन सब क्षेत्र में भी, ओके। तो संदेश नाम का एक इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है, भारत सरकार इसको प्रमोट कर रही है और हम सबको इसे यूज़ करना चाहिए। सारे फीचर्स में सब वही हैं व्हाट्सएप के जैसे ही, ठीक है, और धीरे धीरे इसमें कुछ अपडेट्स भी आएंगे। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी एनआईसी जो है, इसके बारे में बात करें, नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर, तो इसकी स्थापना हुई थी 1976 में। महानिदेशक हैं नीता वर्मा और मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में कहाँ के पूर्व राज्यपाल और न्यायविद एम रामा जोइस का निधन हो गया? तो अभी हाल ही में एम रामा जोइस का निधन हो गया दोस्तों। ये झारखंड और बिहार के पूर्व राज्यपाल रह चुके हैं। कहाँ के? झारखंड और बिहार के पूर्व राज्यपाल रह चुके हैं और ये चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं, ठीक है। ये पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में भी काम कर चुके हैं और इसके बाद बिहार और झारखंड के ये थे गवर्नर भी, ठीक है, बाद में गवर्नर भी बने, वहाँ के राज्यपाल भी बने। तब बिहार और झारखंड एक हुआ करता था। ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से भी जुड़े यानी आरएसएस से भी जुड़े। इसके बाद ये भाजपा के प्रतिनिधि के रूप में राज्यसभा के सदस्य के रूप में भी नामित किए गए। यानी एम रामा जोइस जी दोस्तों, ये आरएसएस के सदस्य भी रहे, ये राज्यसभा के भी सदस्य रहे, ये पंजाब और हरियाणा के चीफ जस्टिस भी रहे और ये झारखंड और बिहार के गवर्नर भी रहे। तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है, तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं एग्जाम में। तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है, क्लियर है। तो बस दोस्तों ये तो थी हमारे आज के दिन के करंट अफेयर के क्वेश्चंस। कैसी लगी है वीडियो आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो को दोस्तों अब आप लोग शेयर करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। अच्छा एक और काम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अब आप लोग वीडियो देखने के बाद क्विज जरूर सॉल्व किया करो। क्विज सॉल्व करोगे तो क्विज में मैं सोच रहा हूँ आपको एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड करवाऊँ। तो आप लोग क्विज सॉल्व करने के साथ साथ जो उसका एक्सप्लेनेशन होता है वो भी पा जाएंगे, सॉल्यूशन पा जाएंगे। तो आप लोग MJT ऐप पर जाकर के इसकी क्विज जरूर सॉल्व किया करो। ओके, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है आपके लिए, भारत की पहली महिला आईपीएस किरण बेदी को रमन मैग्सेसे पुरस्कार कब मिला? अगला, हाल ही में भारत और रूस के बीच कितनी फाइटर प्लेन के लिए समझौता किया गया है? तो दोनों ही क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए हमारा। टेलीग्राम ग्रुप पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भेजी जाती रहती है, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो। इसके लिए आपको करना क्या होगा, टेलीग्राम ऐप ओपन करना है, उसमें MJT education सर्च करना है। MJT education नाम से जो चैनल होगा, जो जिसमें सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर है, उसी चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है और वहाँ पर आपको बहुत सारे पीडीएफ और स्टडी मटेरियल्स भेजे जाते रहते हैं, आप उनका फायदा उठा सकते हैं। चलिए बस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।